गुड मॉनिंग बच्चों ये कक्षा फोर्थ के लिए है लेसन एटीन मेरी अंत्रिक्ष यात्रा अंत्रिक्ष विज्यान सम्मंदि लेख है ये बच्चों मैं पढ़ रही हूँ आपको भी ये लेसन दो बार पढ़ना है तथा एक पे सुलेक लिखनी है मैं बच्चपन से ही अकाश में दूर दूर तक उन्ने के सपने देखा करता था जब मेरी दादी मासितारों की कहानिया सुनाती थी तब मैं पलक जबके बिना अकाश को निहारता रहता था मैं सोसता काश मेरे पास कोई जादूई कालीन होता और मैं उस पर बैठकर आस्मान में दूर तारों के बीच जा पहुचता सब्तरिशी तारा सम्हू को पास जाकर देखता और धूर तारे से बाते करना चाहता था अंतरिक्ष यात्रा करने की मेरी इच्छा दिन पर तितिन प्रवल होती चली गई मेरी मेहनत और लगन के एकान मुझे अंतरिक्ष यात्रा के लिए चुना गया मुझे एक वश्ट तक कड़ाच प्रशिक्षन दिया गया अब वह समय आ ही गया है जब मैं अंतरिक्ष यात्रा पड़ जा रहा हूँ मेरा मन परसंता से भरा है प्रंतु मन में एक कोने से कोने में थोड़ा सा बहबी है मुझे कप्तान का आदेश मिला है जल्दी से तियार हो जाओ उडान में केवल एक घंटा शेश है मैंने अपने स्पेस सूट निकाल लिया तुम्हें बता दूं कि यह स्पेस सूट एक विशेश परकार की पोशाक होती है इस परसूरिय और अन्य तारों से निकलने वाली हानिकार क्रणों का प्रभाव नहीं पड़ता अंत्रिक्ष यात्रा में इस पोशाक को पहनना बहुत आविशक है मैं यह पोशाक पहनकर कप्तान के पास गया उडान का समय हो गया है सबकी नजर घड़ी पर है हम अंत्रिक्ष यान के अंदर है गड़ी की सुष शुणने पर आते ही यान जटका खा रहा है लोग राकेट के निचले हिस्से में द्रव, हिंजन, इंधन, तेजी से जल उठा है नीचे की ओर से निकलनती तेज आग राकेट को उपर की ओर धखेल रही है रोकेट के साथ जुड़ा अंत्रिक्ष यान उपर की ओर चल दिया है अब मेरा यान वाईू मंडल को चीरता हुआ तेजी से अंत्रिक्ष की ओर बढ़ रहा है क्या तुम जानते हो कि पिर्थवी से अंत्रिक्ष तक की दूरी तै करना पिर्थवी के लगबग 10 चक्र लगाने के बराबर है अपनी तेजगती के कारण यान लगबग 28 घंटे में यह दूरी तै कर लेता है यान के अंदर एक टेलिविजन लगा हुआ है इस पर पिर्थवी का नजरा दिखाई दे रहा है नीले नीले महासागरों में बूरे रंग के महाद्वी बहुत छोटे छोटे नजर आ रहे है यह सारा दृष्य अद्बुत है अकाश में चमकते रंग बिरंगे तारे बहुत सुन्दर लग रहे हैं ऐसा दृष्य नीचे पिर्थवी से नहीं दिखाई देता मैं और कप्तान बारी बारी से थोड़ी देर के लिए सो जाते हैं भूख लगने पर बोजन नली में मून लगा का द्रव बोजन भी पी लेते हैं प्यास लगने पर पाने भी नली से ही पीते हैं लो हमारा यान अंतरिक्ष में जा पहुंचा है यहां पहुंचते ही मुझे भार हीनता का अनभव हो रहा है यहां सीधे खड़े हो या उल्टे बैठे या लेटे कोई अंतरपर्तीत नहीं होता यह तो तुम जानते हो कि पिर्थवी हर वस्तु को अपनी ओर खिषती है इसी के काण सब वस्तु में पिर्थवी की स्थे पटिकी रहती हैं इस खिचाव को ही गुर्तवा कर्शन बल कहते हैं पर अंतरिक्ष में यह बल नय के बरावर होता है खिचाव नय होने से वस्तु तेरती हुई नजर आती हैं अंतरिक्ष में नय हवा है नय पानी यहां सूरिय की धूप में रह सहनी गर्मी लगती है और छाय में उतनी ही ठंड यहां हम गिलास से पानी नहीं पी सकते पानी मुह में आते ही भावन का उड़ जाता है अंतरिक्ष में परवेश करते ही हमारे यान के कप्तान ने प्रियोक्षाला के वग्यानिकों से संपर्क किया है कुछ ही देर में हमारे यान प्रियोक्षाला के सामने जा खड़ा हुआ है दोनों के बीच का दरवाजा खुल गया है मैं और कप्तान पाइप में से होकर प्रयोक्षाला जा पहुँचे हैं प्रयोक्षाला में हमारा स्वागत किया गया यह प्रयोक्षाला एक सील बंध डिब्बे जैसी है यहां ऐसे पदार्थ बनाए जा रहे हैं जिने पृत्वी पर कते नहीं बनाया जा सकता अंतरिक्ष में दो दिन बिता कर और अनेक परकार के अन्बोव लेकर हम से कुष्र पृत्वी पर लोटाए अब तो वैग्यानिक अंतरिक्ष और चांद पर मनुश्य के रहने के लिए घर बनाने की बात सोचने लगे हैं आगे चलकर मनुश्य अन्य ग्रोप पर भी जाने लगेगा भारत का यान मंगल गरह पर सफ़ता पुरुख उतर चुका है बच्चों अब इसके शब्दार्त है नीहारता इसका मतलब क्या होता देखता सब्त रिशी साब्त रिशी आदेश आग्या या हुक्म आवेशक जरूरी यान विमान अत्बुत अनोखा भार हींता वजन नै होना ऐ सहनियें जिसे सहन नै किया जा सके स्पेश सूट अंत्रिक्ष में पहनी जाने वाली वेश भुशा प्रबल तेज भय डर शेश बाकी संपर्क मेल द्रव तरल गृत्वा कृषण अपनी और खीचने की शक्ती अंत्रिक्ष पिर्थ्वी और अन्य ग्रोहों के बीच का इस्थार बच्चों ये लेसन दो बार पढ़ना है और एक पे सुलेक लिखनी है थैंक्यू